The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live TV और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। माफिया अतीक अहमद को यूपी पुलिस साबरमती की जेल से एक बार फिर से प्रयागराज ला रही है और इस दौरान तमाम मीडिया आउटलेट्स में खबरों खबरों की जो है वो दौड़ मची हुई है। चटपटी खबर बनाने के चक्कर में जिसका जो भी मना रहा है वो वही छापे दे रहा है। AAJTAK की अगर बात करें दोस्तों तो AAJTAK ने तो सारी हदें पार कर दी हैं। AAJTAK इस पूरे मामले पर खबर और रिपोर्ट बनाते हुए ये पूछता है कि कौन-कौन चाहता है कि अतीक अहमद का एनकाउंटर हो। इसी के साथ AAJTAK ये भी पूछता है, ये भी कहता है कि क्या पिछली बार की तरह फिर से अतीक अहमद प्रयागराज सुरक्षित पहुंच जाएगा? कौन-कौन चाहता है कि उसका एनकाउंटर होना चाहिए? इस तरह की सवाल, इस तरह की चीजें जो हैं वो AAJTAK अपनी खबरों में दिखा रहा है, अपनी रिपोर्ट में दिखा रहा है। इसको लेकर सोशल मीडिया पर AAJTAK की जमकर खिंचाई हो रही है। अंजना ओम कश्यप एंकर हैं, एक रिपोर्ट पेश कर रही हैं, बता रही हैं उसमें कि अतीक अहमद का काफिला कहां से निकला, कहां पहुंचा और किस तरीके से कहां कहां रुका। लेकिन इस बीच कई तरह के सवाल भी वो कर रहे हैं। इस बीच उनकी रिपोर्ट में आपको देखने को मिलेगा कि वो एनकाउंटर को लेकर ये सवाल पूछ रही हैं कि कौन-कौन चाहता है कि अतीक अहमद का एनकाउंटर होना चाहिए। इस तरह की चीजें कर रही हैं। आप सोचिए कि किस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले मैं आपको उनका ट्वीट दिखाऊंगी, क्या कुछ ट्वीट सामने आ रहे हैं इसको लेकर, अ, किस तरीके से सोशल मीडिया पर एक बहस भी छिड़ गई है। AAJTAK का ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं जिसमें लिखा है, कौन-कौन चाहता है अतीक का एनकाउंटर? क्या अतीक पिछली बार की तरह प्रयागराज सुरक्षित पहुंच पाएगा? अंजना ओम कश्यप एंकर हैं और उसमें आप ऊपर देख सकते हैं कि क्या कुछ लिखा हुआ है। इसी को रीट्वीट करते हुए पुनीत कुमार सिंह सोशल एक्टिविस्ट कहते हैं, अरुण पुरी तुमने एंकर पाले हैं या गैंगस्टर? क्योंकि जिस तरीके से वो सवाल पूछ रहे हैं कि कौन-कौन चाहता है कि अतीक अहमद का एनकाउंटर होना चाहिए, क्या अतीक अहमद पिछली बार की तरह फिर से एक बार सुरक्षित जो है प्रयागराज पहुंच जाएगा, तो इस तरह के सवालों पर, AAJTAK के इस तरह के सवालों पर जो है सवाल खड़े हो रहे हैं कि AAJTAK चाहता क्या है, क्या कराना चाहता है और किस तरह का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहा है। इसी के साथ दोस्तों, जब हमने ये खबर सर्च करी गूगल पर तो हमें क्या कुछ मिला वो भी आपके सामने रख रहे हैं। जब हमने ये सर्च किया, जो कुछ उसमें लिखा है तो उसमें एक रिपोर्ट हमें देखने को मिली। इस रिपोर्ट में वही हेडलाइन है जो ट्वीट में मिली है, जो AAJTAK के ट्वीट में मिली है, जिसमें लिखा है स्पेशल रिपोर्ट, क्या पिछली बार की तरह सुरक्षित प्रयागराज पहुंच जाएगा अतीक अहमद? पीछे क्वेश्चन मार्क है और एंकर अंजना ओम कश्यप हैं। इस रिपोर्ट के नीचे ब्रीफ में लिखा हुआ है, वो भी मैं आपको पढ़कर सुना रही हूँ, कुछ लाइनें ब्रीफ में लिखी है। लिखा है, 16 दिन बाद डॉन अतीक को फिर से प्रयागराज लाया जा रहा है। अहमदाबाद की साबरमती जेल से प्रयागराज तक का 13,000 किलोमीटर का लंबा सफर है।
अतीक की गाड़ी चल रही है, उसकी गाड़ी पर लखनऊ में सीएम योगी की नजर भी जमी हुई है। क्या पिछली बार की तरह सुरक्षित प्रयागराज पहुंच पाएगा अतीक अहमद? देखिए स्पेशल रिपोर्ट। तो ये AAJTAK की स्पेशल रिपोर्ट है। स्पेशल रिपोर्ट के नाम पर क्या कुछ परोसा जा रहा है वो भी आप साफ-साफ देख रहे हैं। ये पूछा जा रहा है कि कौन-कौन चाहता है कि अतीक अहमद का एनकाउंटर हो। इसी के साथ कई तरह की चीजें भी AAJTAK ने अपनी इस रिपोर्ट में बताई है। इसके बाद दोस्तों हमने रिपोर्ट भी देखी, रिपोर्ट के अंदर भी इसी तरह की चीज़ें जो हैं वो बार-बार फ्लैश की जा रही हैं, बार-बार इसको लेकर के जो है सवाल पूछे जा रहे हैं। आप स्क्रीनशॉट के जरिए समझ सकते हैं कि रिपोर्ट के अंदर क्या है। ये स्क्रीनशॉट देखिए, इसमें भी लिखा है कि कौन-कौन चाहता है अतीक का एनकाउंटर। दूसरा स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे, इसमें लिखा है यूपी सरकार का अतीक के लिए प्लान क्या है। यानी कि AAJTAK यहाँ पर सारी हदें पार करते हुए एनकाउंटर की पूरी प्लानिंग करके बैठा है। इसी के साथ आपको बता दें दोस्तों कि आगे क्या कुछ इसमें चीजें हैं। AAJTAK की इस रिपोर्ट में आगे ये भी बताया गया है कि क्या रास्ते में अतीक का एनकाउंटर हो जाएगा। दूसरा यहाँ पर देखिए, क्या रास्ते में अतीक अहमद की गाड़ी पलट जाएगी। ये संभावना है जो AAJTAK अपनी रिपोर्ट में जता रहा है। तीसरी यहाँ पर संभावना है, क्या रास्ते में अतीक किसी दुर्घटना का शिकार हो सकता है। चौथा, क्या अतीक के लिए यूपी पुलिस ने कोई सीक्रेट प्लान बनाया है। पांचवा, क्या अतीक को मिट्टी में मिलाने के लिए सीएम योगी कुछ सोच रहे हैं। छठा, क्या रास्ते में अतीक अहमद की गाड़ी पर हमला हो सकता है। और आखिरी सातवां, क्या अतीक पिछली बार की तरह प्रयागराज सुरक्षित पहुंच जाएगा। तो AAJTAK ने सारी सीमाएं जो हैं वो पार कर दी हैं और यहां पर AAJTAK एक अलग तरह का माहौल बनाने की कोशिश कर रही है। AAJTAK ने सारी संभावनाएं भी बता दी कि आखिर उसका एनकाउंटर होता है, उसकी, आ, उस पर जानलेवा हमला होता है तो वो किन-किन तरीकों से हो सकता है, और वो सारी चीजें उन्होंने अपनी रिपोर्ट पे जो है वो पेश कर दी। इसी के साथ आपको बता दें, माफिया अतीक अहमद को लेकर यूपी पुलिस जो है वो अहमदाबाद की साबरमती जेल से प्रयागराज के लिए रवाना हो चुकी है, बल्कि उनका काफिला रास्ते में ही है। उसे 16 दिन में दूसरी बार सड़क मार्ग से लाया जा रहा है। राजस्थान के डूंगरपुर में पुलिस वैन में खराबी आने के कारण अतीक का काफिला जो है वो रोका भी गया था। लगभग ढाई घंटे तक अतीक बिछीवाड़ा थाने में बैठा रहा। शाम साढ़े सात बजे के बाद अतीक को प्रयागराज के लिए रवाना किया गया। इस दौरान अतीक ने कहा, मैं सुरक्षा को लेकर संतुष्ट हूँ, कोर्ट से जो फैसला होगा वो मानेंगे। इसी के साथ अगर आप लाइव अपडेट्स देखें एबीपी की तो उसमें भी क्या कुछ लिखा है वो भी आपको बता देते हैं अतीक अहमद को लेकर। जैसे ही अतीक अहमद को लेकर ये खबर सामने आई कि उसको साबरमती जेल से प्रयागराज वापस ले दोबारा एक बार फिर से लेकर आया जाएगा, तो उसी को लेकर मीडिया आउटलेट्स जो है वो किस तरीके से एक के बाद एक खबरें दिखा रहा है ये तो हम आपको दिखा ही रहे हैं। एबीपी की खबर देखिए, इसमें लाइव अपडेट्स कुछ दी गई हैं जिसमें लिखा है, अतीक अहमद की आज कोर्ट में पेशी पर सस्पेंड, जालौन से निकला माफिया का काफिला, ईडी का एक्शन जारी। एक तरफ तो अतीक अहमद का काफिला रास्ते में है और दूसरी तरफ ईडी का एक्शन लगातार जारी है। ईडी लगातार छापेमारी कर रही है अतीक अहमद के ठिकानों पर। खबर में आगे लिखा है, अतीक अहमद को लेकर यूपी पुलिस साबरमती जेल से निकल गई है। कड़ी सुरक्षा के बीच उसे प्रयागराज लाया जा रहा है। दूसरा अगर आप अपडेट देखेंगे, इसमें लिखा है अतीक अहमद को लेकर यूपी पुलिस शाम करीब चार बजे तक प्रयागराज पहुंचेगी, ये संभावना जताई जा रही है। माफिया को लेकर पुलिस कल शाम को ही प्रयागराज से रवाना हुई थी। हालांकि उमेश पाल हत्याकांड में आज अतीक अहमद की पेशी होगी, ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। तो अलग अलग मीडिया आउटलेट्स की खबरों में अलग अलग चीजें बताई गई हैं। इसमें आगे ये बताया गया है कि स्पेशल तीस पुलिस सुरक्षा में अतीक अहमद को साबरमती से प्रयागराज ले जाया जा रहा है। जालौन के बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे से ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर अतीक अहमद का काफिला गुजरा है। तो यहाँ पर जो अपडेट्स हैं वो अपडेट्स दे गई हैं कि कब काफिला कहाँ तक पहुंचा, कहाँ रुका, कहाँ तक पहुंचा और कितने बजे तक प्रयागराज जो है वो पहुंचेगा। इसी के साथ ईडी का लगातार जो छापेमारी है वो भी जारी है। ईडी का ताबड़तोड़ एक्शन अतीक अहमद पर जारी है। लिखा है ईडी ने प्रयागराज के फूलपुर में अतीक अहमद की एक प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया है और साथ ही तेरह बैंक खातों को सीज करा दिया है। उमेश पाल शूटआउट केस के बाद ईडी फिर से सक्रिय हो गई है। ईडी की टीम खास तौर पर अतीक के कारोबार से जुड़े हुए लोगों के घर पर छापेमारी भी कर रही है। अतीक अहमद के एक वकील खान सौलाद हनीफ के प्रीतम नगर इलाके में स्थित मकान में सुबह दस बजे से छापेमारी जो है वो हो रही है। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि जैसे ही ये खबर आई कि अतीक को प्रयागराज लाया जा रहा है, वैसे ही मीडिया आउटलेट्स में खबरें छापने की होड़ मच गई और इसी होड़ में आ, मीडिया आउटलेट्स क्या कुछ छाप रहे हैं, क्या कुछ बता रहे हैं, इसी के साथ AAJTAK जैसे जो चैनल हैं वो किस तरह के सवाल उठा रहे हैं, एनकाउंटर पूछ रहे हैं कि एनकाउंटर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, एनकाउंटर होगा या नहीं होगा, हो सकता है तो कैसे होगा, यूपी प्लान यूपी पुलिस क्या प्लान बना रही है, इस तरह की चीजें जो है वो AAJTAK अपनी रिपोर्ट में दिखा रहा है, जो कि बेहद निंदनीय है। इसको लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं कि AAJTAK चाहता क्या है, किस तरह का माहौल बनाने की कोशिश कर रहा है। आप AAJTAK के इस कारनामे पर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।